स्टूडेंट जब हम कोई कोर्स करने के लिए जाते हैं, चाहे वो आफ्टर ट्वेल्थ हो या आफ्टर ग्रेजुएशन, हम सबसे पहले ये सोचते हैं कि यार इसमें कंपटीशन ना हो, इसमें जॉब अपॉर्चुनिटीज़ अच्छी हो, कम फीस में काम हो जाए, एंट्रेंस भी ना देना पड़े। और अगर मैं आपसे कहूँ एक ऐसी फील्ड, आपने थंबनेल तो देख लिया होगा, जो अगर आप आफ्टर ग्रेजुएशन करते हो सो आपके जॉब के चांसेस सबसे ज़्यादा है, हाई सैलरी वाली जॉब होगी, लेस कंपटीशन है और स्टेबल कम्युनिटी है। मतलब यहाँ पे ऐसा नहीं है कि रिसेशन आ जाएगा आपकी जॉब चली जाएगी, क्योंकि ये हमेशा चलने वाला है। और इंडिया में नहीं, इंडिया में भी और इंडिया के बाहर अब्रॉड में भी काफ़ी सारी चांसेस हैं। अगर मैं एवरेज सैलरी की बात करूँ तो यहाँ पे आपके लिए 10 से 15 लाख का एलपी आपका हो सकता है, यानी कि सालाना 10 से 15 लाख सैलरी। लेस कंपटीशन है, हाई सैलरी है, स्टेबल इंडस्ट्री है, अनलिमिटेड जॉब्स आपके लिए और सैलरी भी हाई। ये सब कुछ पॉसिबल है इस पर्टिकुलर इंडस्ट्री में। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ आज आपके लिए काफ़ी खास वीडियो लेकर आ चुका हूँ। आप चाहे किसी भी स्ट्रीम से हो, वैसे तो हमारे चैनल पर कॉमर्स वाले बच्चे ज़्यादा हैं, बट अगर आप साइंस से भी हो, आर्ट से भी हो, सभी लोग ये कोर्स कर सकते हैं। दो साल का एक पीजी कोर्स जो आफ्टर ग्रेजुएशन आप कर सकते हो, that is called MBA in oil and gas management. जी हाँ guys, MBA in oil and gas management. अब यहाँ पे ऑयल और गैस का नाम सुनते ही कुछ लोग सोचेंगे तो साइंस वालों का रोल है, हम कॉमर्स वाले क्या करेंगे, हम आर्ट वाले क्या करेंगे। ऐसा नहीं है। इस इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा डिमांड मतलब है इस समय, क्योंकि आपको भी पता है कि एक ऐसी इंडस्ट्री है जो लाइफ लॉन्ग चलने वाली है, कभी ख़त्म नहीं होने वाली, हमेशा चलता रहेगा। वो बात अलग है किसी कंट्री में कम है तो किसी कहीं पे ज़्यादा है। अब यहाँ पे अलग अलग सेक्टर्स होते हैं, इसमें सेलिंग का सेक्टर भी है, रिफाइनिंग का सेक्टर भी है, ऑयल कंपनी भी है, है ना, रिसर्च करना भी है। तो आप सबको वो क्या-क्या पढ़ाया जाता है, क्या-क्या सिखाया जाता है, सैलरी कहाँ से मिलेगी, जॉब एरिया क्या-क्या रहेंगे, किस-किस फील्ड में आप जा सकते हो, प्लेसमेंट्स क्या-क्या रहेगी, और एवरीथिंग मैं डिस्कस करूँ आज के अपनी इस वीडियो में। और ये भी बताऊंगा किसको ये करना चाहिए, किसको नहीं करना चाहिए। और अगर आपको पता है कि देखो MBA करने के लिए कैट, मैट, जी मैट और आपका ये सब एग्ज़ाम देने होते हैं अगर आप अलग-अलग कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, बट आप चाहो तो इस कोर्स को ऑनलाइन भी कर सकते हो without any entrance. How can? और पता है आपको 50% मार्क्स चाहिए बस ग्रेजुएशन में। सो अगर आप बी कॉम कर रहे हो, बी एस सी कर रहे हो, बी बी ए कर रहे हो, whatever you are doing in your graduations, you can also do MBA in gas and oil management. जी हाँ दोस्तों, आपका रोल मैनेजमेंट का रहने वाला है। इस फील्ड में सैलरी हाई है। आप चाहो तो अरब कंट्रीज़ में जा सकते हो, गल्फ़ कंट्रीज़ में काफ़ी सारी इंडस्ट्रीज़ हैं। आपको पता होगा ऑयल की सबसे ज़्यादा, मतलब सबसे ज़्यादा जो है वहीं पर ही प्रोडक्शन रहती है। रिफाइनरीज वहाँ पर है, इंडिया में काफ़ी स्कोप है, अमेरिका में काफ़ी स्कोप है। तो आपके लिए चांसेस बहुत हाई है। और अगर आपको ये लग रहा है कि इस कोर्स को करने के लिए आपको 10 से 15 लाख देने पड़ेंगे, तो ऐसा भी नहीं।
लेस फीस में आप कर पाओगे, उसके लिए मैं आगे बताऊंगा आपको वीडियो में। तो जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कुछ डिफरेंट करना, कब तक वही MBA करना है या पीजीडीएम करना है, तो फिनेंस, मार्केटिंग और आपका बात करें इंश्योरेंस, बात करें बैंकिंग, बात करें एचआर, बात करें अकाउंटिंग, इन सब में कंपटीशन इतना ज़्यादा है कि मैं अगर गली में चलते हुए किसी का भी कंधे पे हाथ रख दूंगा तो मुझे लगता है वो MBA करा हुआ ही मिलेगा। मुझे लगता है कुछ ज़्यादा हो गया होगा ऐसा। तो MBA एक बार को इतना ज़्यादा हाइक आया था, बट हाँ ये जो फील्ड है इसका नाम आपने बहुत कम सुना होगा। तो हमेशा कुछ डिफरेंट करना चाहिए। भीड़ के साथ चलोगे तो दिखोगे नहीं, भीड़ से डिफरेंट चलोगे तो सबकी नज़र आप पर रहेगी and you will be succeed in future. By the way, तो चलते सबसे पहले देखो, अगर हम MBA in oil management करते हैं तो दो साल का बेसिक कोर्स होता है जिसमें फोर सेमेस्टर होते हैं, ठीक है। आपको एलिजिबिलिटी है कि भाई आपकी ग्रेजुएशन में मिनिमम फिफ्टी परसेंट होने चाहिए। अगर आप किसी रेगुलर किसी अच्छे कॉलेज से करना चाहते हो, अच्छे का मतलब है हाई प्रोफाइल कॉलेज जिसकी फीस सात दस लाख पचास दस पंद्रह लाख हो, ठीक है, वो आपको फॉरेन टूर भी देते हो, इस तरह से ये फैसिलिटीज़ आजकल चल गई है। तो वहाँ पे आपको एंट्रेंस देना पड़ेगा, अच्छे रैंक लानी पड़ेगी, तब आपका होगा। लेकिन आप लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, कम बजट में कोर्स करना चाहते हो तो आप ऑनलाइन भी कर सकते हो। यहाँ पर लर्न अबाउट एनर्जी सेक्टर, जो एनर्जी सेक्टर है, ऑयल सेक्टर है, गैस सेक्टर है, उसमें आप पढ़ोगे, ठीक है, और कोई एंट्रेंस एग्जाम्स के साथ, बिना कोई एंट्रेंस एग्जाम्स के साथ। अब अगर आपको ये कोर्स ऑनलाइन करना है तो उसके लिए क्या प्रोसीजर है, पहले मैं वो समझा देता हूँ, उसके बाद बात करेंगे इसमें एरिया की, सब्जेक्ट क्या क्या पढ़ने वाले हो, प्लेसमेंट्स कहाँ कहाँ मिल सकती हैं और क्या आपको करना चाहिए, किसको नहीं करना चाहिए, सब कुछ बताऊंगा। देखो, अगर आप ऑनलाइन करना चाहते हो तो आपके लिए जो बेस्ट साइड है वो है CollegeVidya। क्यों है? क्योंकि ये यहाँ पर ना पाँच सौ से ज़्यादा experts हैं, सौ से ज़्यादा ऑनलाइन यूनिवर्सिटीज़ हैं जो आपको आपके कोई भी कोर्स ऑनलाइन को इंस्टॉलमेंट पर करा सकती हैं। यहाँ पे आप within two minutes different organisation यानी कि डिफरेंट कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ को कंपेयर कर सकते हो अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, अपनी फीस, एरिया, फैकल्टी जो आपको ठीक लगे, फैक्टर्स आपके होंगे, फिर आप उसमें से बेस्ट को चूज़ करके वहीं से अप्लाई भी कर सकते हो। यहाँ पे आपको एडिशन से लेके प्लेसमेंट तक का सपोर्ट मिलता है, काउंसलिंग मिलती है वीडियो और ऑडियो मोड में। साथ में आप यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट अभी की अभी अप्लाई कर सकते हो, उसका लिंक मैंने दे दिया है। कैसे करना है अप्लाई, चलिए समझा देता हूँ। यहाँ पे आप आओगे तो ऑनलाइन MBA पे क्लिक करना है, फॉर्म आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है, स्पेशलाइजेशन सेलेक्ट कर लेना है एंड फाइंड बेस्ट यूनिवर्सिटीज पर क्लिक करना है। डिफरेंट फैक्टर से आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो, आपके सामने ऑप्शंस आ जाएंगे। आपको अपने लिए बेस्ट टू और थ्री सेलेक्ट करने हैं और कंपेयर करना है डिफरेंट फैक्टर से। कंपेयर करके अपने लिए बेस्ट चूज करके इसे अप्लाई कर सकते हो। इतना ईजी है गाइस, तो मिस मत करो, जाओ सब चीज़ें देखो। आपको ऑनलाइन करना है तो आपको यहाँ पर बेस्ट सपोर्ट मिलेगा काउंसलिंग के साथ। अब ये तो आपका आ गया ऑनलाइन का, ऑफलाइन करना चाहते हो तो वही आपको कैट और अगर बाहर से हैं तो जी मैट, ये एग्ज़ाम आपको देना होगा, उसमें अच्छी रैंक लानी होगी तो आपको एक ब्रांडेड कॉलेज जिसे कहेंगे, ब्रांडेड का मतलब है जो इस समय इंडिया में कुछ ब्रांड है वो आपको मिल सकते हैं। अब बात करते हैं कि इसमें क्या-क्या सीखने वाले हो। देखो, कुछ लोगों को ये लग रहा होगा कि ऑयल एंड गैस है तो साइंस वाले बच्चों के लिए नहीं, आप भी समझ जाओगे, आप भी इजीली कर लोगे। हाँ, बात अलग है कि अगर आप साइंस से पढ़ चुके हो तो क्योंकि इसमें केमिस्ट्री का रोल भी है, केमिस्ट्री आपको अगर बहुत ज़्यादा आप डरते हो केमिस्ट्री से तो थोड़ा बहुत लग सकता है, बट ऐसा नहीं है, पढ़ने से सब चीज़ें आसान हो जाती है, ठीक है। और यहाँ पे आपको कैसे काम करता है gas industries, oil industries, research कैसे होती है, रिफाइनिंग कैसे होती है, ऑयल मेकिंग कैसे होती है, किस तरह से फ्यूल्स तैयार होते हैं, उसकी मार्केटिंग कैसे होती है, फिनेंस मैनेजमेंट कैसे होता है, कैसे मैनेज किया जाता है उसकी सेलिंग को, ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर पढ़ाई जाएंगी। तो जो पहला साल है उसमें तो वही कॉमन MBA के जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो फंडामेंटल्स कह लो, फिनेंशियल मैनेजमेंट कह लो, रिस्क मैनेजमेंट कह लो, इकोनॉमिक्स कह लो, ये सब आपको सेपरेटली पढ़ाए जाते हैं। बट जब आप सेकंड ईयर में आते हो तो आपको पेट्रो इकोनॉमिक्स हो गया, पेट्रोलियम फिनेंस हो गया, पेट्रोलियम लॉ हो गया, उसके अलावा फ्यूल रिटेलिंग हो गया, मैनेजमेंट हो गया फ्यूल का, ये सब आपको पढ़ाया जाता है, ठीक है। जब ये सब आप कर लेते हैं तो अगर आप आपको जॉब के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब जॉब में किस किस एरिया में आप यहाँ पे जा सकते हो, तो अगर मैं उसकी बात करूँ तो जॉब एरिया की बात करूँ तो चाहे कोई पेट्रोलियम कंपनी है, है ना, जैसे इंडिया में आपने गवर्नमेंट सेक्टर में भी है, देखो आपने देखा होगा काफ़ी सारी हमारी गवर्नमेंट कंपनी है जिन्हें हम कहीं ना कहीं एक पीएसयू कंपनीज कहते हैं, पब्लिक सेक्टर, जी हाँ, अंडरटेकिंग। उसके अलावा रिलायंस की भी आप देख सकते हो, रिफाइनिंग है। आप गल्फ कंट्री में चले जाओ तो वहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ है, अमेरिका में अपॉर्चुनिटीज़ हैं, हज़ारों है, कोई कमी नहीं है। देखो रिफाइनिंग कंपनीज होगी, एनर्जी प्रोडक्शंस हो गया, पेट्रोकेमिकल्स कंपनी होगी, गैस कंपनीज होगी, यहाँ पे आपकी हायरिंग हो सकती है। प्लेस की अगर बात करें तो फील्ड आपकी एनर्जी कंसल्टेंट, लैब सुपरवाइजर हो गया, मैं आपका मेंटेनेंस मैनेजर्स हो गया, ऑयल फील्ड सेल्स मैनेजर हो गया। ये मैंने एग्जांपल्स के लिए कुछ आपको बताई जिससे कि आपको पता लगे कि हाँ ये भी इंडस्ट्रीज मेरे लिए है। बट ये सब आपके लिए तब होगा जब सबसे पहले आप मन बनाएं। सैलरी मैंने बताई आपको काफ़ी हाई है। सबसे पहला है मन, क्योंकि देखो इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम कोई भी कोर्स किसी के भी कहने पर नहीं करना चाहिए। अब मैंने कह दिया, कल को आप एक और वीडियो देखोगे वो और कोई ट्रेड बताएंगे आपको, कोई और वीडियो देखोगे वो और कोई ट्रेड बताएंगे। तो सबसे पहले अपना मन तैयार करो, क्योंकि आपको दो साल पढ़ना है। आपको लगना चाहिए कि हाँ ये मेरी समझ में आ रहा है, ये मेरी फील्ड अच्छी है, इस इंडस्ट्री में जा सकता हूँ, तो आपके लिए स्कोप ही स्कोप है। जो लोग MBA से डरते हैं आज की डेट में, वो क्यों? क्योंकि कुछ लिमिटेड ट्रेड्स हैं जहाँ पर कंपटीशन बहुत ज़्यादा हाई है, सैलरी नहीं मिलती, बीस पच्चीस हज़ार में गुजारा करना पड़ता है, फिर वो लोग सोचते हैं छोड़ो MBA नहीं करते। लेकिन कुछ trade like oil and gas management आज भी ऐसे हैं जहाँ पे आपके लिए बहुत ज़्यादा करियर है। सो, मैं आपको रिकमेंड करूंगा इफ़ यू आर इंटरेस्टेड एक बार जाकर काउंसलिंग अपनी आप COLLEGE VIDYA से करा सकते हैं, जाकर गूगल पे इसके बारे में चेक कर सकते हैं। अपने किसी सीनियर्स, कोई टीचर्स है, फ्रेंड सर्कल, रिलेटिव कोई MBA कर रहा है, कर चुका है, उनसे आप डिस्कस कर सकते हैं। अगर आपको अच्छा लगे तो you can, uh, carry on with this, इसमें आपका करियर होगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, और अगर आपके पास भी कोई टॉपिक है किसी नई पर्टिकुलर करियर कोर्स को लेकर तो आप कमेंट करें, I will there for you.